Hello everyone, नमस्कार। कैसे हैं आप? मैं हूं Dr.Paramjeet, आप देख रहे हैं डॉक्टर एजुकेशन और आपका स्वागत है। सो, आज हमारी बातचीत होने वाली है, ऑलराइट, ठीक है, ऑलराइट। सो आज हमारी, सॉरी, तो हम दूसरी तरफ से चालू कर रहे हैं। ओके, वेरी नाइस। तो हमने यहाँ से चालू कर लिया है ताकि आप लोगों का हमें साउंड सुनाई दे सके। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हैं आप? हाँ जी, तो welcome to another session of Simplifying Cardiology, and today we are going to talk about Cardiac Cycle. So what exactly is Cardiac Cycle और इसमें कहाँ कहाँ पे आ, आपको डिफिकल्टी आती है, ये कई लोगों को समझने में बहुत मुश्किल होती है। कई लोगों को लगता है कि Cardiac Cycle एक डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है अगर आप इसे समझना चाहें तो। Absolutely amazing and interesting topic. Good, hi, बढ़िया। So we have a few people already join. So जो लोग ज्वाइन कर रहे हैं प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें ताकि हम आपको कमेंट को अच्छे से पढ़ पाएँ और देख पाएँ कि <clears throat> are you getting the concepts, आपको आवाज़ आ रही है या नहीं। और किसी भी पॉइंट पे अगर आपको कोई डिफिकल्टी हो रही है तो please don't hesitate to ask. This is a live class and we can listen to you. Also आपके इस क्लास के बाद हमारे पास और भी बहुत कुछ है, मैं आपको बता रहा हूं अभी। आगे पहले देख लेते हैं। फर्स्ट समथिंग अबाउट मी। तो I am Dr.Paramjeet and हमने अपना एम बी बी एस किया है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अकोला से, and then I did a diploma in cardiology and fellowship in clinical cardiology, and since then I am working as a consultant physician and cardiologist in Yashoda Super Speciality Hospital, Nehru Nagar, Delhi N C R, and I have been right, so, and I have been uh, teaching uh, medical concepts to medical students as well as uh, general public since last four years. तो चार साल से हम मेडिकल कॉन्सेप्ट्स आपको और सारी दुनिया भर के लोगों को समझा रहे हैं। So this has been a great experience coming on to Unacademy, and Unacademy का प्लेटफॉर्म जो है it is very nice. तो थोड़ा सा डिसफंक्शन क्यों हो रहा है? ऑलराइट, सो ऐसे कर लेते हैं। Now that is better. तो सॉरी फॉर द डिसबैलेंसेस। तो पहले समझ लेते हैं Unacademy, congratulations for all the toppers. हमारे पास में बहुत सारे टॉपर्स हैं अनअकैडमी के, जो जिन्होंने एफ, FMGE के एग्जाम्स में टॉप किया है। और इसी की तरह हमारे पास में बहुत सारे क्लासेस चलते रहते हैं। There are educator curated test series which are coming regularly. तो आप अपने अनअकैडमी के ऐप, ऐप में जाके इस सीरीज को देख सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, याद रखिएगा। और हमारे पास में जो क्लासेस है उसमें दो प्रकार की क्लासेस होती हैं। Number one, there is a plus subscription and then there is a iconic subscription. तो प्लस सब्सक्रिप्शन में there is access to live and recorded classes and iconic और साथ में इसमें you can choose your educator, you have live quizzes, you can study on any device, and you have access to 25,000 and more question banks. And uh, iconic subscription mein you get a subscription of Prep Ladder along with Unacademy. So these are two advantages. And now आपको बहुत important, इस क्लास के बाद हमारे पास स्पेशल क्लास होने वाली है 11 o'clock पे, जो अनअकैडमी के ऐप पे होगी। यानी इस क्लास का आगे का पार्ट जो होगा वो हम स्पेशल क्लास में पढ़ाएंगे और उस स्पेशल क्लास में इंटरेक्टिव लाइव क्लास होगी। वहां पे भी आप डायरेक्टली चैट कर सकते हैं। You can actually वहां पे पोल्स कंडक्ट किए जाएंगे, you can raise a hand there. वहां पर आपके पास में लेक्चर नोट्स होंगे एंड एनीवेयर आप उसको देख सकते हैं। तो good evening and obviously question bank आप असेस कर सकते हैं, सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ये कोड है 10% और इसमें अनअकैडमी में रेज अ हैंड वाला बहुत इंपॉर्टेंट नया फीचर ऐड हुआ है, जिसमें कि आप अपना हाथ ऊपर करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं। So that is a very good feature which has been added. अच्छा, इसमें हमारे पास में जो ऑलरेडी ज्वाइंट लोग हैं उनके लिए there is fast revision batches which are available. तो फास्ट रिवीजन बैचेस में भी आप ध्यान रख सकते हैं। ऑलराइट, फास्ट रिवीजन बैचेस में हमारे पास में थर्टी फर्स्ट जैन से शुरू हो रही है NEET ultra fast revision target subject wise batch thirty first January से चालू है ऑलरेडी। सेकेंड फेब से we have these two batches और फोकस uh, इस इस एग्जाम के लिए या NEET PG के लिए, FMGE के लिए भी आप ज्वाइन कर सकते हैं ये सब classes. So if you want to join the plus subscription, उसमें आपके पास में ये सारे रेट्स हैं और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के ये सारे रेट्स हैं। तो इस चीज़ के लिए आप हमारा कोड यूज़ कर सकते हैं परमजीत, और इसमें आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा। Right, so let's start with today's Today's class, आज की क्लास शुरू करते हैं और आज की क्लास का जो टॉपिक है वो है Cardiac Cycle. सो Cardiac Cycle के बारे में आपको जो बताने हम जा रहे हैं उसको पहले समझते हैं। तो what is the Cardiac Cycle? Cardiac Cycle is basically कि हार्ट के अंदर जो ब्लड आ रहा है, सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स जो हार्ट के अंदर हो रहे हैं, दैट इज ऑल कंसिडर्ड। वो सारे मिला के जब आप देखेंगे तो उसको हम बोलते हैं Cardiac Cycle, याद रखिए। सो Cardiac Cycle में क्या क्या आएगा? There will be atrial events and there will be ventricular events. So atrial events and ventricular event, heart के चार पार्ट्स आपको पता होने चाहिए। तो हार्ट के अंदर अब आपको हम इससे भी समझाएंगे, sorry, okay right. So heart के अंदर हमारे पास में चार पार्ट्स हैं। There are two atriums, right atrium, ये बेसिक तो आपको पता ही है, left atrium, right ventricle and left ventricle, ठीक है। So atrial events means systole, यानी कि systole means contraction, you already know, and diastole means relaxation. Although the concept here is a little different because clinically जब हम सिस्टोल की बात करते हैं तब हम वेंट्रिकुलर सिस्टोल की बात करते हैं, और क्लिनिकली जब हम बोलते हैं heart is in diastole, we are talking about ventricular diastole. So here we are talking about these uh, two things, atrial events और ventricular events. So let's slowly देखेंगे, आराम से देखेंगे, मगर अच्छे से देखेंगे, ठीक है। So please don't go anywhere and like का बटन दबा दीजिए दिस, और सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को और शेयर कर दीजिए। हाँ, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्यार प्यार से देखेंगे तो बहुत अच्छे से समझ जाएगा। ओके, सो नॉर्मल रेट जो हार्ट के बीटिंग का होता है, you already know 72 average. Normally clinically जब हम देखेंगे तो उसको 60 टू 100 एक नॉर्मल रेट होता है, मोर देन 100 साइनस टैकीकार्डिया, 60 से नीचे ब्रैडीकार्डिया। सो ये तो आपको पता ही है, right. Duration of each Cardiac Cycle is 0.8 second. ये पहला एमसीक्यू आप लोगों के सामने आ गया। Each and every Cardiac Cycle जो है वो ये है। अब हमारे पास में एट्रियल सिस्टोल होगा और एट्रियल डायस्टोल, यानी हार्ट का ऊपर वाला हिस्सा कॉन्ट्रैक्ट करेगा, रिलैक्स करेगा, एंड नीचे वाला हिस्सा कॉन्ट्रैक्ट करेगा, रिलैक्स करेगा, ठीक है। एट्रियल सिस्टोल मींस वहां पर ऑब्वियसली इसका ड्यूरेशन छोटा है, ये सिर्फ याद रखने वाले ड्यूरेशन हैं, इसको फिर से हम दूसरे एंगल से देखेंगे और इसके कॉन्ट्रैक्शंस के भी पार्ट है, राइट। ऑल राइट, तो 0.1 सेकेंड्स, बिल्कुल छोटा सा 0.1 सेकेंड का सिस्टोल होता है, यानी ना के बराबर एट्रियल सिस्टोल होता है। दैट मीन्स अगर एट्रियल सिस्टोल हार्ट के ऊपर वाले हिस्से कॉन्ट्रैक्ट नहीं भी करे तो भी आपके हार्ट को कोई फर्क नहीं पड़ता। माइंड वेल, इसका ये आगे चल के एट्रियल फिब्रिलेशन के साथ आपको समझ में आएगा। बट एनीवेज राइट नाउ पहले बेसिक से जाते हैं। सो नॉर्मली क्या होता है, पहले ब्लड आता है सुपीरियर वीना केवा से और इंफीरियर वीना केवा से आपके राइट एट्रियम में। तो राइट एट्रियम में ब्लड आता है और राइट एट्रियम आपका कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है, और वो ब्लड लेके लेफ्ट राइट वेंट्रिकल में डालता है। ऑलमोस्ट सिमिलरली, क्योंकि हमने देखा एसए नोड यहाँ से जो बीट जनरेट करता है, लास्ट हमने इस क्लास में देखा था, एसए नोड बीट जनरेट करके यहाँ से जो उसकी नर्व्स इंपल्सेस जाती हैं वो पहले राइट एट्रियम फिर लेफ्ट एट्रियम को कॉन्ट्रैक्ट करती है। बिकॉज ऑफ दैट हमारे पी वेव के दो हिस्से यहाँ पे आते हैं, राइट। तो वो दिखने में एक होता है लेकिन पी वेव में टेक्निकली दो पार्ट्स होते हैं, राइट। और पी वेव के दो पार्ट मतलब राइट एट्रियम राइट और left atrium almost semi same same contract करते हैं, बहुत माइनर डिफरेंस होता है। सो एट्रियल सिस्टोल जब कहते हैं तो हम दोनों के दोनों एट्रियम की बात कर रहे हैं, we are not talking about one atrium here, right atrium systole, left atrial systole, no, we are talking about दोनों के दोनों राइट और लेफ्ट एट्रियम एक साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है। एंड एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो दोनों ब्लड नीचे छोड़ देंगे एंड उसके बाद में दोनों रिलैक्स करेंगे, ठीक है। So atrial systole and diastole, always remember anywhere in the heart systole is very short, systole is short, S for systole, S for short, simple, ठीक है। शॉर्ट सिस्टोल होगा और diastole will be long, diastole is always long. Even अगर हम वेंट्रिकल में ब्लड जाएगा, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, ब्लड आपके हार्ट से बाहर जाएगा and that is also long. Ventricular systole 0.3 second, ventricular diastole 0.5 second. Okay, so that is there. Let's see other another, इसको अलग से एक और डायग्राम में अच्छे समझेंगे टाइमिंग को भी। अब सबसे पहले क्लिनिकल प्रैक्टिस मैंने आपको बताया सिस्टोल जो होता है it is basically ventricular systole और डायस्टोल जो होता है वेंट्रिकुलर डायस्टोल। तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल यानी हार्ट के लोअर हिस्से जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो हम वेंट्रिकल्स ऐसे बना सकते हैं सिंपल से फैक्ट पे। तो वेंट्रिकल्स जब सिस्टोल करते हैं तब उसमें देयर आर 5 पार्ट्स एंड जब सिस्टोल करते हैं 2 पार्ट्स और डायस्टोल करते हैं 5 पार्ट्स। इसके बारे में समझ लेते हैं, बहुत आसान है। आइसोमेट्रिक का मतलब होता है कि मीटर वाइज जो लेंथ है जो वो चेंज नहीं हो रही। Iso means equal, right? So equal लेंथ और size, okay, whatever you say. So equal size या लेंथ। सो हार्ट जो है उसका जो कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है but the size is not changing, this is called isometric contraction. उसका टाइम है 0.05। इजेक्शन पीरियड उसके बाद आता है कि हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करने शुरू होता है, बिकॉज पहले, पहले क्या होगा, पहले आपके एक्शन पोटेंशियल डेवलप होगा, एक्शन पोटेंशियल से हार्ट की मसल पे इंपल्स जनरेट होगा, इंपल्स जनरेट होने के बाद आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन आएगा, आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के बाद आएगा इजेक्शन सीधा। Then there will be an ejection and that ejection is much may way way longer than isometric contraction. But for the conceptual part आपको याद रखना है कि आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन नाम की चीज होती है, सेम वे आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन नाम की चीज होती है। ओके, प्रोटोडायस्टोल क्या होता है, रैपिड फिलिंग क्या होती है, स्लो फिलिंग क्या होती है, रैपिड लास्ट रैपिड फिलिंग क्या होती है, ये सब हमने समझना है एक एक करके। ये पूरा पार्ट Cardiac Cycle का आएगा। अभी से सोचोगे कि ये क्या है ये क्या है तो बहुत परेशान हो जाओगे और लगेगा कि यार ये तो समझ में नहीं आ रहा कुछ भी, ठीक है। सो इसको धीरे धीरे समझते हैं, ठीक है। सो पहले आपको सिर्फ समझना है कि इसके दो पार्ट हैं, सिस्टोल के, डायस्टोल के पांच पार्ट्स हैं, और इसके पार्ट्स जो होते हैं ये ओवरलैप होते हैं। अब ये, ये जो है Cardiac Cycle बना रखा है इन्होंने, ठीक है। तो एट्रियल सिस्टोल ये है एएस, और एट्रियल डायस्टोल ये है। तो देख सकते हैं हम एट्रियल सिस्टोल छोटा है। जब कॉन्सेप्चुअली अपने दिमाग में बिठा लीजिए कि एट्रियल सिस्टोल बहुत छोटा है, एट्रियल बाहर ऊपर का पार्ट जो है वो थोड़ा देर के लिए कॉन्ट्रैक्ट करेगा और फिर ज़्यादा देर के लिए रिलैक्स करेगा, और वेंट्रिकुलर सिस्टोल जो है काफ़ी बड़ा है, लेकिन वेंट्रिकुलर डायस्टोल उससे भी बड़ा है। लेकिन इसमें क्या चीज़ें समझने वाली बात है, इसमें समझने वाली बात है जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है वो ये सारे आते हैं कि हार्ट जो है टोटल डायस्टोल में कितने देर, कंप्लीट हार्ट जो होता है, यहां पर ये इसको अगर हम सीधी लाइन खींचें, इसको जरा देखिएगा, इसको अगर हम सीधी लाइन खींच रहे हैं मिडल से, अगर हम सीधी लाइन खींचे तो इसके इस तरफ वाला जो सारा हिस्सा है, अगर आप ये देख रहे हैं तो इस सारे हिस्से में it is all diastole, heart is just relaxed. So for 0.4 to 0.8 seconds, that means completely for 0.4 seconds heart जो है रिलैक्स रहता है। What does that mean? That means हमने देखा Cardiac Cycle की ड्यूरेशन क्या है, सिंपल सिंपल जो मैं बोल रहा हूं वो याद रखना है। 0.8 सेकंड्स की Cardiac Cycle की ड्यूरेशन है, ठीक है, एक साइकिल, और उस एक साइकिल में आधा हिस्सा हार्ट रिलैक्स रहता है, आधा हिस्सा हार्ट कॉन्ट्रैक्टेड रहता है, लेकिन उस आधे हिस्से में से, उस आधे हिस्से में वन थर्ड वेंट्रिकल, वेंट्रिकल बड़े होते हैं तो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, वन थर्ड एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। वेरी सिंपल, वेरी सिंपल, ठीक है। तो ये सिंपल सी बात याद रखनी है हमने। Okay, this is simple simple.
ऑलराइट, सो और इसके ये कोइंसिड कोइंसाइड्स क्या करते हैं, ये सारी चीज़ों में हम उसको अभी धीरे धीरे देखेंगे। तो ये सिंपल सा हमारे पास कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन का पार्ट है। पहले आपने देखा there is atrial systole. Atrial systole का मतलब होता है जब हार्ट जो है ऊपर का पार्ट जोर से कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, and that and that part atrial systole में थोड़ा सा blood, very small amount of blood जो है ऑब्वियसली कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो नीचे वेंट्रिकल्स में आएगा। This because of this atrial systole में यहां पर इसको और एक चीज बोली जाती है, last rapid filling phase of pre systole. Now here pre systole की बात हो रही है वेंट्रिकुलर प्री सिस्टोल की, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। क्यों क्यों बात हो रही है यहाँ पे वेंट्रिकुलर सिस्टोल की और क्यों ये अभी जब हम घूम के आएंगे यहां से घूम के वापस तब समझ में आएगा। ओके, सो लास्ट पार्ट कैसे है पहले समझ लीजिए। एट्रियल सिस्टोल हुआ, उसके बाद आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन हुआ है, किसका? वेंट्रिकल्स का। नाउ यहां पे बहुत सिंपल सी चीज है, आइसोमेट्रिक का मतलब क्या है? वेल्व्स क्लोज होते हैं, आपको पता है। जैसे ही यहां पर प्रेशर आता है, वेल्व्स के डायरेक्शन आप जानते हैं, I hope आपको पता हो, एनाटॉमी पढ़ी है नहीं पढ़ी है तो हम थोड़ा सा बता देते हैं। ओके, तो जो वेल्व्स का डायरेक्शन होता है यहां पर हमारा inter atrial septum, interventricular septum, और जो वेल्व्स का डायरेक्शन होता है वो नीचे की तरफ होता है, ठीक है। अब यहाँ पे भी वैसा ही समझ लीजिए, तो ये वेल्व जो है इधर से ब्लड जाएगा तो ओपन है, लेकिन यहां से ब्लड जाने की कोशिश करेगा जैसे ही, तो ये वेल्व जो है ऐसे करके क्लोज हो जाएगी। तो वेल्व एक दूसरे पे ऐसे क्लोज हो जाएगी। तो ये वेल्व क्लोज होने के बाद, क्लोज होने के बाद एक और जगह से दूसरी जगह पे है, कौन सी दूसरी जगह है यहाँ पर, जैसे ये राइट है तो यहाँ से है एओर्टा। तो ब्लड इसीलिए तो वेंट्रिकल से एट्रियम में नहीं जाता, ब्लड कहाँ जाता है? अयोटा में, अयोटा, अयोटा में जाता है। तो यहां पर जिस वक्त यहां से लास्ट एट्रियल सिस्टोल होने के बाद आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, तो उस वक्त एकदम से एओर्टिक वाल्व्स, एक वाल्व अयोटा में है, एक वाल्व यहां पर है, जानते हैं हम, तो एकदम से एओर्टिक वाल्व तो नहीं खुल जाएगा, एओर्टिक वाल्व बंद रहता है जब तक वहां एक, एक minute amount of pressure develop नहीं होता, इंट्रावेंट्रिकुलर प्रेशर इंक्रीज नहीं होता, तभी तो ये, ये बंद है और तभी तो ये खुलेगा और फंग से ब्लड बाहर जाएगा, ठीक है। That is how it is. So सबसे पहले होगा आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, किसका? दोनों वेंट्रिकल्स का, और उसके उस टाइम पर दोनों atrioventricular valves will be closed. Simple, atrioventricular valves will be closed. अब ये जो ड्यूरेशंस याद करने वाली बात है वो थोड़ा सा रटना पड़ेगा, बट हमने थोड़े से कॉन्सेप्ट समझा दिया कि एट्रियल सिस्टोल है वो 0.11 सेकेंड का है, बहुत छोटा सा है, है ना। अब ये इसमें एक चीज याद रखनी है, एट्रियल सिस्टोल में जो ब्लड नीचे जाता है it is just 10% of all the blood which is coming in the ventricle, therefore it is actually quite insignificant. Therefore in patients who have atrial fibrillation they can still live. What is atrial fibrillation? जहां पर ये हार्ट जो है कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहा, सिर्फ फड़फड़ा रहा है ऊपर का पार्ट। ओके, ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, बट लेट्स नॉट कंफ्यूज। तो यहाँ आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, that means valves are close, the ventricles are contracting, लेकिन अभी aortic valve is also closed. फिर क्या हुआ, एकदम से प्रेशर बढ़ा, प्रेशर बढ़ा और aortic valve and pulmonary valve दोनों साइड के खुल गए। So once they are open, blood starts flowing and this is called ejection period. Blood start flowing मतलब वेंट्रिकल खाली हो रहे हैं और लेफ्ट वेंट्रिकल से अयोटा में पूरी बॉडी को ब्लड जा रहा है। यहाँ पर, यहाँ से ब्लड जाएगा बॉडी को, फुल बॉडी, और यहाँ से ब्लड जाएगा आपके लंग्स को, लंग्स को। आई होप आपको दिख रहा है, अगर नहीं दिख रहा तो प्लीज मैसेज करिएगा व्हाट्सएप के, सॉरी ये लाइव चैट पे आप लिखेंगे तो हमें पता चलेगा। ओके, उसके बाद <clears throat> यहां पर लंग्स में खाली हो गया, दिस इज इजेक्शन पीरियड। तो हमने जो देखा था कि आइसो वेंट्रिकुलर सिस्टोल के दो पार्ट होते हैं, isometric contraction and ejection period. तो वो वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन हो गया, कहाँ हो गया, यहाँ पे। तो अब वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के बाद आएगा प्रोटोडायस्टोल। अब इसमें एक चीज और समझने वाली है before we go into protodiastole, कि जब ये हार्ट के यहां पर जब फर्स्ट एट्रियल सिस्टोल में जब जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन शुरू होता है, first thing that will happen is कि वो जो वाल्व हमने बनाया था, वो वाल्व जो ऐसे ओपन था वो टप से क्लोज हो जाएगा। ठीक है, तो वो जब वाल्व क्लोज होगा, यानी कि atrioventricular valves, AV valves close होंगे, तो दैट टाइम हमारे पास आ गया, हाँ, तो वहां पे भी साउंड आएगा दैट टाइम, और वहां पर हमारे पास में एक साउंड आएगा। Atrioventricular valves will produce a heart sound and even the contraction of aortic atrial systole will also cause heart sound, which is the fourth heart sound. Heart sounds पे तो हम डिटेल में आएंगे क्योंकि यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, इसलिए हार्ट साउंड्स के लिए हमने अलग से एक session रखा है which is basically going to be on open house. Open house का session होएगा आ, इस क्लास के बाद 10:45 पे। For the open house sessions आप नीचे लिंक मिलेगा आपको, वो लिंक पे क्लिक करेंगे तो वहां पे आप आ सकते हैं free of cost. Okay okay, then we have atrial diastole. यहां पर सो हार्ट की कॉन्ट्रैक्ट्स वेंट्रिकुलर सिस्टोल होने के बाद में एट्रियल डायस्टोल शुरू हो जाता है और वेंट्रिकुलर डायस्टोल भी शुरू होता है प्रोटोडायस्टोल में। हमको यहां पर इस फिगर को क्यों देखना इंपॉर्टेंट है, दिस वन फिगर, क्योंकि हम यहां देख सकते हैं कि जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल हुआ है उसके बीच में ही एट्रियल डायस्टोल शुरू हो गया है। ओके, सो वेंट्रिकुलर सिस्टोल और एट्रियल डायस्टोल ओवरलैप करेगा। ओके, मतलब एक तरफ से हार्ट के ऊपर से ब्लड भरेगा और एक तरफ से नीचे से खाली होगा। So technically in this part of the heart, this half of the heart, Half of the heart is empty, तो यहाँ पर हार्ट जो है एम्प्टी यानी खाली हो रहा है, है कि नहीं। यहाँ पर एट्रियल सिस्टोल है तो एट्रियम खाली हो रहे हैं, यहाँ पर वेंट्रिकुलर सिस्टोल है तो वेंट्रिकल खाली हो रहे हैं। तो यहाँ पर ही वह हार्ट खाली हो रहा है, यहाँ पर भर रहा है, ये बात याद रखने वाली वाली है। एंड एट्रियल डायस्टोल जो हमने बात करी वो वेंट्रिकुलर सिस्टोल के साथ ओवरलैप कर रहा है, दैट मींस ब्लड एट्रियम्स में भर रहा है, राइट एट्रियम में भर रहा है through superior vena cava and inferior vena cava, and left atrium में भर रहा है थ्रू द लंग्स, लंग्स के जो हमारे छोटे छोटे पल्मोनरी uh, वो आते हैं वहां से, पल्मोनरी वेन से, ठीक है। ऑल राइट, सो दोनों ओवरलैप कर रहे हैं। अब समझते हैं what ventricular events versus atrial events जो हमने यहां देखा था। इसके अंदर थोड़ा सा जैसे मैंने आपको बताया था 0.3 सेकेंड्स का एट्रियल कॉन्ट्रैक्शंस, पूरा 0.5 वेंट्रिकुलर डायस्टोल 4 से एक ज़्यादा रहेगा, 0.5 रहेगा। ऑब्वियसली अगर 0.3 का कॉन्ट्रैक्शन है तो बाकी साइड पे रिलैक्स होगा, और 0.1 का आपका अगर एट्रियल सिस्टोल है तो एट्रियल डायस्टोल जो होगा वो कितना होगा, 0.7 सेकंड्स, है ना। बाकी जो बचा टाइम है उसमें कॉन्ट्रैक्ट ही करेगा, है कि नहीं। सो दे ये सिंपल है, 8 से माइनस कर देना है और याद हमें रखना है कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन, सिंपल सी चीजें। Alright, so now this is coming into isometric contraction. हमने आइसोवॉल्यूमिक कॉन्ट्रैक्शन और आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन इन दोनों को समझ लेते हैं। Is the same thing. Huh? Isometric contraction of ventricular muscle is also called isovolumetric contraction because the volume does not change technically. Okay, the same kind of a thing. अगर आइसोवॉल्यूमिक की बात आई या आइसोमेट्रिक की बात आई तो दोनों के दोनों सेम चीज हैं, इसका ध्यान में रखना है। और इस आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन जो है कई बार उसका, उसका थोड़ा सा टाइम याद रखना है, बहुत ही कम होता है, 0.05, ये भी सवाल कभी-कभी आ जाता है। ओके, और यहाँ पर हमने जो इम्पोर्टेंट चीज़ याद रखनी है कि हमने जब बात की थी AV sounds, first heart sound होता है because of the atrioventricular valve closure. तो फर्स्ट हार्ट साउंड आ जाता है एंड दैट इज वेयर यहाँ पर जैसे ही एवी वाल्व यहाँ क्लोज होंगे there will be a first heart sound, first heart sound. Okay, opening of semilunar valves यहाँ हो रही है, this is in the ejection phase. और थर्ड बात प्रोटोडायस्टोल, और इसके बारे में अभी बात करेंगे, पहले इस सारी चीज़ें कवर करते हुए जाते हैं। इजेक्शन फेज हमने देख लिया जो कि 0.22 सेकेंड्स का है। और अच्छा, इजेक्शन में देर आर टू पार्ट्स, ये बहुत अच्छा है।
इजेक्शन में देर आर टू पार्ट्स, एक होता है रैपिड इजेक्शन और स्लो इजेक्शन। रैपिड इजेक्शन कब होता है? जैसे ही ये प्रेशर भर जाता है, प्रेशर इतना ज़्यादा हो जाता है कि सेमी लूनार वेल्व्स खुलते हैं और ऊपर से पूरा ब्लड जाता है। This is where the ejection period happens. And then second phase में जो स्लो इजेक्शन, स्लो इजेक्शन होता है वो बचे हुए ब्लड का होता है, because in this ventricular dias, uh, systole atrial diastole happens. ये देख रहे हैं आप, एट्रियल डायस्टोल यहाँ पे ओवरलैप कर रहा है। तो जब हार्ट का एट्रियल भरता जाएगा तो wouldn't that push the valves into the heart. जैसे ये समझ लीजिए, ये हार्ट का ऊपर का हिस्सा है और ये एक नीचे का हिस्सा है, एक एट्रियम बता रहे हैं हम आपको, ठीक है। ये ऐसा है। अभी क्या हो रहा है, यहाँ प्रेशर ज्यादा है तो वाल्व्स will push up, तो जो स्ट्रक्चर हो जाएगा वो हो जाएगा कुछ ऐसे ऐसे, तो ये अप आ गया। अब क्या होगा, धीरे धीरे एट्रियम भरना शुरू हुआ और यहाँ से ब्लड खाली होना शुरू हुआ, तो धीरे धीरे वेंट्रिकल, इंट्रावेंट्रिकुलर प्रेशर कम हुआ और इंट्रा एट्रियल प्रेशर बढ़ा। सो क्या आएगा, ये वाल्व पुश करेंगे नीचे, राइट। सो जब ये वाल्व पुश करते हैं या एट्रियम पुश करते हैं, ये भी तो कुछ प्रेशर बनाएंगे वेंट्रिकल पे। तो जब ये प्रेशर बनाते हैं तो भी थोड़ा सा ब्लड और बाहर निकल के जाता है। कहाँ जाएगा? इन द अयोटा एंड जो बाहर निकलने के रास्ते हैं, पल्मोनरी आर्टरी। सो इस वजह से there is two phases, first rapid ejection, second slow ejection. So slow ejection of second phase which is very slow, very small, is because of atrial diastole. Atrial diastole की वजह से होता है। एट्रियल डायस्टोल की वजह से देयर इज प्रेशर, एंड यहां पर जो वाल्व्स की बल्जिंग होगी, वाल्व्स की बल्जिंग होगी इनसाइड द वेंट्रिकल, ये ध्यान में रखें, ठीक है। उसके बाद then there is something called as end systolic volume. Now ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सो ऑल्दो हमने ये देखा है कि यहां पर बहुत सारा ब्लड बाहर निकल जा रहा है और एट, इजेक्शन पीरियड में even fast ejection, slow ejection के बाद भी, लेकिन जो एट्रियम होते हैं वो पूरे खाली, वेंट्रिकल होते हैं पूरी तरह से खाली नहीं हो जाते, they are not going पच, ओके। सो पूरे खाली नहीं होते हैं। And systolic volume and diastolic volume, end diastolic volume नाम की चीज होती है, एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम नाम की चीज होती है। ये सब जो है आगे चल के क्लिनिकली बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अमाउंट ऑफ ब्लड जो इजेक्शन के बाद, सिस्टोल के बाद रह जाता है, एंड ऑफ सिस्टोल पे, which is called end systolic volume, which is around 60 to 80 ml per ventricle, ventricle. तो एंड सिस्टोल यहां पर फिर भी ये वाला ब्लड जो बचा है This will be around 60 और 80 ml, ठीक है। अब इसमें इजेक्शन फ्रैक्शन भी आता है। What is the normal ejection fraction of heart? Normal EF, ejection fraction of heart is approximately 60, which is more than 55% बोला जाता है, ठीक है, 60. So normal ejection fraction is this of the heart. That means जितना भी हार्ट वेंट्रिकल्स में ब्लड भरेंगे, if it is like 100 ml भरा तो 100 ml में से 60% वो आगे पंप आउट कर देगा और बचेगा कितना, 40%, ठीक है। So according to this also we have end systolic volume and end diastolic volume. तो एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम का मतलब है सिस्टोल होने के बाद कितना बचा, और obviously dias-, end diastolic volume will be कि पूरे की पूरी हार्ट में कितना टोटल ब्लड भर सकते हैं रिलैक्स होने के बाद। अब इनको मेजर करने का कोई तरीका तो होगा, तो इनको मेजर करने के लिए radio nucleotide, new, रे-, रेडियो न्यूक्लाइड एंजियोकार्डियोग्राफी, मुगा स्कैन होता है। We can also check it by echocardiography. Echocardiography easier method है और कैथेटराइजेशन से, सीटी स्कैन से, एमआरआई से भी इसको चेक किया जा सकता है। इजेक्शन फ्रैक्शन लाइक हमने आपको बताया, so ejection fraction is anywhere between 60 to 65%. Clinically 55% को माना जाता है, but for your exam purpose आप 60 टू 65 पे क्लिक करेंगे। More than 55 is considered normal, but fifty, 60 to 65 को आप क्लिक करेंगे अगर वहां पर आता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और <clears throat> अगर हमने आपको बोला कि 80 ml बच जाता है, 60 टू 80 ml हार्ट में बच जाता है, which is the end systolic volume, और 60% इजेक्शन फ्रैक्शन है, तो सिंपल मैथ से आप जान सकते हैं कि एंड डायस्टोल में कितना ब्लड आता होगा। एंड डायस्टोल में विच मीन्स ये जो बचा हुआ है इसमें अराउंड 130, 130 ml और टू 150 ml इसका एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम है, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। तो एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम में से 70 ml बाहर निकल जाता है, 70 ml निकल के 60 टू 80 बच जाता है। तो 70 ml is something called as stroke volume. तो स्ट्रोक वॉल्यूम इज 70 ml। तो हमें क्या याद रखना है, इनमें से कोई एक वैल्यू याद रख लो। For example end systolic volume याद रख लो या एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम याद रख लो, 150 ml, सिंपल सा है। 150 में से आप 70 माइनस कर दो, आ गया 80, है ना। 150 में से 70 माइनस कर दो, आ गया 80। 150 में 70, 150 ml, uh, डिवाइडेड बाय 70 कितना परसेंट बाहर निकल गया, तो आएगा 55 टू 60, 60% बाहर निकल गया, है ना। सिंपल सा फंडा। तो that is how it is. तो हमने देख लिया what is end systolic volume, end diastolic volume and stroke volume.
Okay, alright, then we have to cover this also, determination of ejection fraction, a very very important factor. इसका एक बहुत ही खतरनाक और कॉम्प्लिकेटेड सा कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन है। तो what is the calculation? Either we need a stroke volume और we need end diastolic volume और end systolic volume and end diastolic volume. Very simple. Ejection fraction calculation का क्या है? स्ट्रोक वॉल्यूम जो कि आपका है 70 divided by, either you divide this by end diastolic volume. What is the end diastolic volume? It is 8150, ठीक है। एंड और यहां पर EDV क्या था? End diastolic volume is 150 minus end systolic volume कितना था? 80, which is equal to 70 divided by 150. So the same thing comes here, 150, और इसका परसेंटेज आएगा ये basically, so this will become like 55 to 60%. तो यहाँ पर इजेक्शन फ्रैक्शन के लिए आप इस तरह से निकाल सकते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम जो हमने बताया, ठीक है। सो स्ट्रोक वॉल्यूम अगर नहीं पता तो एक सिंपल कॉन्सेप्ट है, हार्ट एक बार कॉन्ट्रैक्ट करता है तो कितना ब्लड बाहर पंप करता है, that is the stroke volume. पूरा भरता है तो टोटल भरने पे कितना ब्लड भरता है, which is the end diastolic volume, and total contraction है end systolic volume. That is how it is. अच्छा, इजेक्शन फ्रैक्शन अगर आपके हार्ट का कम है, practical point of view, if the ejection fraction of a heart is come, less, significance बात कर रहे हैं, तो लेफ्ट वेंट्रिकुलर फंक्शन इस पे बात होती है, हम उसको बात करते हैं क्लिनिकली भी और इसे भी, left ventricular systolic dysfunction, left ventricular systolic dysfunction, इसका मतलब है कि इजेक्शन फ्रैक्शन अगर कम है, that means during systole the left ventricle, और इवन टेक्निकली जब हम इजेक्शन फ्रैक्शन बोलते हैं, वैसे तो दोनों की बात होती है लेकिन ज्यादातर बात होती है लेफ्ट वेंट्रिकल की। ओके, लेफ्ट वेंट्रिकल की बात हो रही है, लेफ्ट वेंट्रिकुलर सिस्टोलिक जो डिसफंक्शन होता है तब इजेक्शन फ्रैक्शन कम होता है। And clinically it's an index where you determine कि हार्ट की पंपिंग पावर कितनी कम है। If it is less than 50 और less than 55 then it is a mild systolic dysfunction. If it is less than 35, it is moderate, around you know less than 40, moderate uh, systolic. 35 to 40 you can say moderate, or agar it is less than 30 it is severe systolic dysfunction. So these are the contra uh, clinical parameters जो आप मेडिसिन uh, में पढ़ेंगे, ठीक है। और क्यों कॉन्ट्रैक्टिलिटी कम होगी? बिकॉज ऑफ मायोकार्डियल इंफार्क्शन, यानी कि हार्ट के किसी एक हिस्से में।
एमआई हो गया, एमआई हो गया तो वहां पर वो हिस्सा काम करना बंद कर गया। सो उस पर्टिकुलर लेफ्ट वेंट्रिकल का मान लीजिए सेप्टम काम करना बंद हो गया या लैटरल वॉल काम करना बंद हो गया, तो टेक्निकली कॉन्ट्रैक्शन कम हो जाएगा। या कार्डियोमायोपैथी होगी, यही हार्ट जो है वो एनलार्ज हो गया। Once the heart is enlarged और perhaps thickened, then there is a problem. Why? If heart is enlarged, तो टेक्निकली एनलार्जमेंट से बहुत कुछ हो जाता है इसमें। एनलार्जमेंट से जो डेढ़ सौ एम एल ब्लड उसमें भरना चाहिए था, इंस्टेड ऑफ डेढ़ सौ एम एल मान लो उसमें तीन सौ एम एल ब्लड भर रहा है, तो थ्री हंड्रेड एम एल ब्लड के से वो पूरा का पूरा थ्री, थ्री हंड्रेड छोड़ो, सिर्फ four, to, two hundred M L भर रहा हो। अगर टू हंड्रेड एम एल ब्लड भर रहा हो, उसमें से वो सिर्फ सेवेंटी एम एल बाहर स्ट्रोक वॉल्यूम भेजेगा, तो परसेंटेज तो कम हो जाएगा ना, इजेक्शन फ्रैक्शन कम तो हो जाएगा, because the denominator has increased, है कि नहीं? If the end diastolic volume increases, ejection fraction decreases, simple. Okay, minor सा स्ट्रोक वॉल्यूम भी इंक्रीज हो सकता है, राइट? इनिशियली इसमें क्या फंडा है, while the heart starts enlarging, थोड़ा सा initially stroke volume can increase, contractility can increase, because heart के अंदर इलास्टिक प्रॉपर्टी होती है, but up to a level, उसके बाद ज़्यादा इंक्रीज हो, ज़्यादा ज़्यादा इंक्रीज डायलेट हो जाता है, तब नहीं होता, तब उसकी कॉन्ट्रैक्टिलिटी और कम हो जाती है। अब सेम वे में अगर हार्ट का कार्डियोमायोपैथी हो जाती है, hypertrophic cardiomyopathy, that means heart जो है वो मोटा हो गया है, तो हार्ट मोटा हो गया है तो अंदर डेढ़ सौ एम एल भर ही नहीं सक रहे, हम सिर्फ उसमें हंड्रेड एम एल भर पा रहे हैं। तो एक बार में जो एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम है that becomes hundred only. So if this decreases, ejection fraction will increase, ejection fraction will increase, but still, still the patient can go into cardiomyopathy, can go into, uh, congestive heart failure, because hundred M L भरने के बाद भी हार्ट पूरा खाली नहीं होगा, it will still have, वो सेवेंटी एम एल बाहर छोड़ेगा जरूरी नहीं है, it might just leave you know sixty M L बाहर छोड़े, फिफ्टी एम एल बाहर छोड़े, because it has to have something inside, वो एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम जीरो नहीं रख सकता, राइट? सो इस ची-, दो चीजों के बारे में आपको आगे समझाएंगे, not in this chapter but आगे वाले चैप्टर्स में। ओके, सो टाइम हो गया है, इसके आगे का पार्ट प्रोटोडायस्टोल हम, अ, स्पेशल क्लास में लेंगे। सो आप स्पेशल क्लास ज्वाइन कर सकते हैं इन the, a, other section, जो हमारे स्पेशल क्लास का सेक्शन है, अ, उसका लिंक नीचे दिया गया है स्पेशल क्लास का, वो जाके ज़रूर ज्वाइन करें। और इस वाले सेक्शन के लिए आज के लिए इतना ही। तो thank you so much.
अगर आपको कोई पॉइंट नहीं समझा हो तो हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उसको जाके क्लिक करो और वहां से स्पेशल क्लास है अनअकैडमी के ऐप पे, वहां पे आ जाओ, फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास है, वहां पे हम एक्सप्लेन करने की कोशिश फिर से करेंगे। Okay, so thank you so much. इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, घंट क्या है, बेल का आइकन दबाइए और इसके पीडीएफ को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं through Unacademy app. Okay, so thank you guys, stay connected, stay.